हेलो दोस्तों, और कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि अभी लॉकडाउन का टाइम चल रहा है तो काफ़ी सारे लोगों का जो है क्वेश्चन आ रहा था कि Veterinary में admission कैसे होगा और इस साल Veterinary के लिए कौन सी एग्ज़ाम्स देनी होगी, और अगर आपको जो है Veterinary में admission लेने में कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा। मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि इस वीडियो में आपको हर कॉन्सेप्ट क्लियर करके बताऊँ और सिंपलेस्ट वे में आपको समझाने की कोशिश करूँगा। पर आप अगर भी इस वीडियो को छोड़ देंगे, बीच बीच में छोड़ छोड़ के देखेंगे तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा और फिर हो सकता है कि आपका कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट जो होए वो मिस हो जाए। तो देखिए, शुरू से बात करते हैं। Veterinary का admission इंडिया में दो तरीके से होते हैं, National level और STATE LEVEL। अब National level में क्या होता है, all India pre veterinary test होता है, A I P V T, A I P V T के नाम से जो टेस्ट होता है। और AIPVT में जो आपकी जो 15% seats आती है, जैसे कि अगर आपके स्टेट में Veterinary की 100 सीटें हैं तो हम मान के चलते हैं कि 100 सीटों में से 15 सीटें जो है national level AIPVT exam से भरी जाएगी और जो आपकी बची हुई सीटें हैं, मतलब कि 85 सीट है, 85 सीट आपकी STATE LEVEL exam से भरी जाएगी। अब इसमें एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन बच्चों को ये होता है कि हमको कौन सी एग्ज़ाम्स देनी होगी STATE LEVEL में और National level की 15% सीट के लिए क्या और कैसे अप्लाई करना होगा। तो AIPVT जो एग्ज़ाम है, 15% जो आपकी सीट होती है, तो इसके लिए आपको नीट एग्ज़ाम में अपीयर होना होगा। नीट आपकी जो MBBS की एग्ज़ाम होती है, नीट यूजी जो एग्ज़ाम होती है, इसमें आपको अपीयर होना होगा और इसमें जो आपके मार्क्स आएंगे उसके बेसिस पे आपका National level का जो है एग्ज़ाम और जो है आपका रिज़ल्ट डिसाइड होगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा। और ये जो सारी प्रोसेस है, National level की जो प्रोसेस है, ये सारी की सारी प्रोसेस जो है ऑनलाइन होगी। इसके लिए आपको अपने घर से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको एक इंटरनेट कनेक्शन चाहिए। आप उस पर जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराएंगे। अपना नीट का रिज़ल्ट आने के बाद नीट में जो भी आपका स्कोर आएगा उसके बेसिस पे आपका AIPVT में काउंसलिंग होगी। AIPVT की साइट पे आपको जाना है नीट रिज़ल्ट आने के बाद, और नीट रिज़ल्ट आने के बाद जैसे कि आपका मार्क्स रहेगा उसके बेसिस पे आपको जो है कॉलेजेस अलॉट होंगे और उसी के बेसिस पे आपकी काउंसलिंग होगी और फिर उसमें चॉइस फिलिंग होगी। चॉइस फिलिंग का मतलब क्या होता है कि आपको टॉप कॉलेजेस चूज़ करने होंगे जो आपके मोस्ट प्रेफर्ड कॉलेजेस हैं। जैसे कि आपके घर के पास अगर कोई कॉलेज हो तो आप वो चूज़ करेंगे, या फिर जो आपके जो बेस्ट कॉलेजेस है, टॉप 10 Veterinary के जो बेस्ट कॉलेज है, जिसकी मैंने एक लिस्ट भी बनाई हुई है मेरे एक वीडियो में, तो आप वो भी जा के देख सकते हैं। तो ये आप ये सब करेंगे। इसके बाद जो है आपको चॉइस फिलिंग करने के बाद आपको कॉलेज अलॉट होगा और फिर आपको वहाँ पर admission लेने जाना होगा। तो National level का तो मैंने आपको बता दिया कि AIPVT की एग्ज़ाम होगी और नीट का जो स्कोर आएगा उसके बेसिस पे आपका AIPVT की एग्ज़ाम होगी और उसमें आपको अपीयर होना पड़ेगा। STATE LEVEL exams की अगर हम बात करें, जिसकी, जिसके थ्रू आपकी जो 85% seats है वो भरी जाएगी, तो हर स्टेट की अपनी अलग अलग एग्ज़ाम होती है। जैसे कि अगर मैं मध्य प्रदेश स्टेट की बात करूं, जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ, तो यहाँ पर होता है M P P V and F T। तो उसके थ्रू यहाँ पर जो है 85% seats भर, भरी, भरी जाती है।
स्टेट की। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से अगर जो है आपके स्टेट में अगर सौ सीटें हैं तो उसमें से पंद्रह सीटें जो है वो भराएगा A I P V T exam से और बची हुई एट्टी फाइव सीट जो है वो भराएगा आपका STATE LEVEL EXAM से। तो मैं समझ पा रहा हूँ कि आपको पॉइंट क्लियर हो रहा होगा। इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊँ कि STATE LEVEL EXAM के लिए आपको कब अप्लाई करना चाहिए, तो मैं कहूँगा कि अभी जो है ये जो बेस्ट टाइम चल रहा है जो है आपको अभी अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे STATE LEVEL EXAMS के जो फॉर्म हैं वो ऑनलाइन आ चुके हैं, तो आपको अभी अप्लाई करना चाहिए स्टेट STATE LEVEL EXAM के लिए। और मैं आपको बता दूं कि जो STATE LEVEL EXAM है इसका जो मीडियम होता है वो मोस्टली इंग्लिश होता है, और तो आपको इंग्लिश मीडियम में जो है पेपर देना होगा, तो उसके लिए आपको अभी से प्रिपरेशन शुरू कर देना चाहिए। इसके अलावा जो काफ़ी सारे बच्चे डाउट पूछ रहे थे कि सर प्राइवेट कॉलेज में admission कैसे लें, तो प्राइवेट कॉलेजेस Veterinary के बहुत ज़्यादा है नहीं, आ, गिने चुने कॉलेजेस हैं, जैसे कि राजस्थान में कुछ कॉलेज है, पंजाब में कुछ कॉलेज है, तो ऐसे पूरी कंट्री में जो है बहुत ही कम कॉलेजेस हैं। तो इनके जो admission होते हैं या मेनली तो आपका AIPVT जो नीट के थ्रू एग्ज़ाम है उससे कवर होते हैं, और काफ़ी सारे कॉलेजेस का अलग से एंट्रेंस एग्ज़ाम भी होता है। तो इससे रिलेटेड मैंने अलग अलग वीडियोस बना रखे हैं कि private college, private veterinary college जो है उसमें admission कैसे ले, ऐसा एक मैंने वीडियो बना रखा है, तो वो आप जाके देख लीजिए। पर जो प्राइवेट कॉलेज में दिक्कत ये है कि वहाँ पर जो है फ़ीस ज़्यादा होती है, मतलब आठ से नौ लाख रुपए आपको भरना होगा। तो आठ से नौ लाख रुपए अगर आप एटलीस्ट भर सकते हैं पर ईयर, तो आपको जो है प्राइवेट कॉलेज की तरफ अपना ध्यान रखना चाहिए। इसके बाद मैं आपको बताऊँ कि Veterinary में admission के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाना होगा, क्योंकि हर कॉलेज में है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। तो इस टाइम पे आपको जो है अपने टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और जितने भी आपके गवर्नमेंट प्रूफ है, जैसे कि इनकम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये सारे आपको वहाँ पे शो करने होंगे। पूरी आपको लिस्ट मिलेगी एक, वो सब आपको वहाँ पे शो करने होते हैं। उसके बाद ही आपको जो है admission मिलता है। तो I hope कि मैं आपको सारे पॉइंट क्लियर कर पाया हूँ। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि, कि जैसे कि अगर आपको इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि कट ऑफ का क्या बात होती है। तो जनरल, ओबीसी और एससी एसटी की मैं बात करूँगा। तो जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी का जो है मेनली जो कट ऑफ मैंने देखा है आजकल बहुत ही ज़्यादा कट ऑफ जा रहा है, क्योंकि जो है कंपटीशन बहुत बढ़ने वाला है। और आगे आने वाले टाइम में जो है अभी जैसे लॉकडाउन जैसे ही खुलेगा कोरोना वायरस के बाद, तो जो है एकदम से जो है बहुत सारी जो जनता है या फिर जो बच्चे हैं एकदम से अप्लाई करेंगे और काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन बढ़ेगा। हो सकता है कि जो कोरोना वायरस के कारण या फिर दूसरी चीज़ों के कारण जो है ये जो एग्ज़ाम है 2020 की वो एक्सटेंड भी हो जाए, तो उसके कारण जो है काफ़ी ज़्यादा कट ऑफ भी बढ़ने वाला है। लास्ट ईयर का कट ऑफ का ट्रेंड बताऊँ तो एटलीस्ट आपको 500 के ऊपर मार्क्स चाहिए जनरल कैटेगरी में, एटलीस्ट आपको 470 के ऊपर मार्क्स चाहिए ओबीसी में, और एटलीस्ट आपको 400 मार्क्स चाहिए एससी एसटी में, तभी जाकर आपका सिलेक्शन होगा all India pre veterinary test के थ्रू।
अब मैं STATE LEVEL TEST की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि हर स्टेट का अलग अलग कट ऑफ होता है, क्योंकि हर स्टेट में अलग अलग नंबर ऑफ़ seats होती है अलग अलग नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स होते हैं और इसी तरह जो है STATE LEVEL का अलग अलग कट ऑफ होता है। तो मैंने आपको ऑल इंडिया लेवल का कट ऑफ बताया, AIPVT में आपको कितने नंबर लाने होंगे और AIPVT में आपको नीट एग्ज़ाम के थ्रू एटलीस्ट 500 के ऊपर आपको लेके चलना है, तभी आपको कोई वेटनरी कॉलेज अलॉट होने की संभावना है। तो I think so मैंने आपको कट ऑफ भी बता दिया, मैंने आपको ये बता दिया कि एग्ज़ाम्स कौन कौन सी होती है। इसके बाद मैंने आपको, अब मैं आपको ये बताता हूँ कि seats कितनी है ऑल ओवर इंडिया में वेटनरी की। तो एटलीस्ट ऐसा माना जाता है कि 500 टू 600 seats इस साल होने वाली है और आ, और हो सकता है कि इस साल जो है नंबर ऑफ़ seats बढ़ बढ़ भी जाए, क्योंकि जो है कुछ नए नए कॉलेजेस भी खुल रहे हैं ऑल ओवर द कंट्री. तो एटलीस्ट आप आ, मान के चलिए कि 600 से 700 सीट हो सकती है मैक्सिमम जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा जो है seats, नंबर ऑफ़ seats मैंने आपको बता दी। अब जो है आपको ये अप्लाई कब करना है, तो जैसे ही आपका नीट का रिज़ल्ट आता है उसके बाद आपको all India pre veterinary test की जो साइट खोलना है और उसमें जाके अप्लाई करना है। इस वेटनरी फील्ड में आने के लिए आपको B V S C and A H course करना होता है, जो कि साढ़े पाँच साल का कोर्स है। और इस साढ़े पाँच साल में आपको पूरा जो एनिमल्स का जो है मेडिसिन से लेके एनाटमी से लेके फिजियोलॉजी सब कुछ पढ़ाया जाता है। तो मैं कहूँगा कि इस ये बहुत ही आने वाले टाइम में बहुत फ्यूचर इसमें ब्राइट होने वाला है, क्योंकि आप देख ही रहे कि घर घर में आजकल पेट्स को जो है रखने का फैशन और जो है एक तरह से ट्रेंड चल पड़ा है। तो इसी कारण जो है कई सारे जो है आप अर्बन सिटीज़ में भी देखते हैं कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड है। और उसी के साथ रूरल इंडिया में जो है एग्रीकल्चर और इन सब सेक्टर्स में एनिमल्स की जो रिक्वायरमेंट है वो भी आप देख ही रहे हैं। इसके अलावा मैं आपको बताता हूँ कि कि वेटनरी करने के बाद आपको मेनली जो जॉब्स लगती है वो लगती है कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय बन जाए। गवर्नमेंट मतलब कि गवर्नमेंट पशु चिकित्सक जिसको बोलते हैं, पशु चिकित्सक, पशु पशु को जो चिकित्सा देता है पशु चिकित्सक, तो गवर्नमेंट जॉब आपको लगने की इसमें प्रोबेबिलिटी रहती है। इसके बाद सेकंड ऑप्शन जो आता है आपके पास वो है R V C. R V C मतलब कि रिमोट वेटनरी कॉप्स। आप वेटनरी के थ्रू जो है आप आर्मी में भी ज्वाइन कर सकते हैं। आर्मी में जो डॉक्टर्स रहते हैं, और क्योंकि आपने देखा होगा कि आर्मी में भी काफ़ी सारे एनिमल्स का उपयोग होता है, हॉर्सेस का, डॉग्स का, कैमल्स का, तो इन सब का ट्रीटमेंट करने के लिए जो डॉक्टर्स रहते हैं उनको आरवीसी में रखा जाता है। इसके अलावा मैं आपको बताऊँ कि प्राइवेट में प्राइवेट में काफ़ी सारे फार्मास्यूटिकल्स कंपनी है और बहुत सारे जो प्राइवेट डेयरी फार्म्स है, पोल्ट्री फार्म्स है, वहाँ पर आप जॉब कर सकते हैं और आपको लग्जरस लाइफ इसमें मिलने मिलती है। पर जो आपको शुरू के कुछ साल ज़रूर स्ट्रगल करना पड़ सकता है अगर आप जो है प्राइवेट में काम करते हैं तो। पर एक बार अगर आप सेटल होते हैं और अच्छा अपना अपना काम रहता है तो आपको किसी भी तरह से किसी भी सेक्टर में आपको कमी देखने नहीं मिलती है। और कई लोग इसे एमबीबीएस से कंपेयर करने को बोलते हैं कि आप सर एमबीबीएस से कंपेयर करिए और हमें बताइए कि वेटनरी किस तरह से आगे या पीछे है। तो मैं कहूँगा कि किसी भी तरीके से एमबीबीएस से कम नहीं है।
पर हाँ ये ज़रूर है कि एक्सपोजर जो है वो जो है एमबीबीएस में थोड़ा ज़्यादा मिल जाता है। पर जैसे ही आप जो है फील्ड वेटनरियन बनते हैं तो आपको जो है एक्सपोजर की कोई कमी नहीं होती है। तो मेरे को नहीं लगता कि इसमें कोई ज़्यादा आपको सैलरी में भी ज़्यादा डिफरेंस देखने नहीं मिलता है, क्योंकि it depends on individual. Individual पे डिपेंड करता है कि वो अपने आप को कितना एक्सप्लोर कर पाता है साढ़े पाँच साल के टाइम में डिग्री के दौरान, और कितना जो है इस फील्ड में अपना नाम बना पाता है। ये सब कुछ एक सब इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है। कई बच्चे जो है उसी कॉलेज से निकल के काफ़ी अच्छे जो डॉक्टर्स भी बन जाते हैं, और कई बच्चे उसी कॉलेज से निकल के अच्छे डॉक्टर नहीं बन पाते, बिकॉज़ क्योंकि सबका अलग अलग एफर्ट रहता है। पर ओवरऑल अगर आप देखें तो काफ़ी बढ़िया फील्ड है। तो मैं आपको प्रमोट करूँगा कि आप वेटनरी फील्ड में ज़रूर आएँ, and it is a luxurious field. और अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप नीचे कमेंट करिए और मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगा। और वेटनरी से रिलेटेड मैं वीडियो इस चैनल पे हमेशा डालता हूँ, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऑलरेडी सोलह हज़ार सब्सक्राइबर हो गए हैं, तो इस बात के लिए आपको बहुत ज़्यादा थैंक यू. और कभी एक्सेप्ट नहीं करा था कि सोलह हज़ार सब्सक्राइबर होंगे। And thank you very much. आपका लव एंड सपोर्ट बनाए रखिए। And that's all.